दो लाइने इंटरसेक्ट करती हैं याने ये चेक करना है और हमें point of intersection भी बताना है तो इसका एक और आपको मैं simple method बताता हूँ करना क्या है आपको पहली लाइन को lambda के बराबर रख देना है दूसरी लाइन को new के बराबर रख दीजे दोनों में से x और y और z की value निकालेंगे तो पहली वाली कैसे निकालनी है हम लोगोंने इसको lambda के बराबर रखना है तो हमें x मिल जाएगा जो directly आएगा हमारे पास minus 3 lambda minus 1 दूसरा आएगा 2 lambda plus 3 तीसरा आएगा lambda minus 2 तो ये पहली line के point को हम लोग p कह देते हैं दूसरी line के point को आपने mu के बराबर रख रख है क्या मिले 3 mu plus 7 ये हो जाएगा 2 mu minus 7 तो ये दो point है अगर ये दो point same हुए तो line intersect करेंगी तो हम लोग मान लेते हैं कि yes they intersect इसका मतलब हम लोग equate करेंगे x and y coordinate तो इनको अगर आप equate कर लेते हो तो क्या मिलेगा हमें 3 lambda minus 1 mu के बराबर है और y coordinate को compare किया तो यहाँ पे आएगा हमारे पास 2 lambda plus 3 बराबर है minus 3 mu plus 7 के यहाँ से एक equation बनती है जो हो जाएगी वैसे आप mu की value यहाँ से use कर सकते हो mu की value में इधर डाल देता हूँ तो यह हो जाएगा 2 lambda plus 3 is equal to minus 3 mu is minus 3 lambda minus 1 plus 7 इसको solve करना होगा हमें 2 lambda plus 3 ये हो गया 9 lambda plus 3 plus 7 shifted to this side ये हो गया minus 7 lambda ये उधर चला गया 7 lambda की value minus 1 आ रही है अगर lambda की value minus 1 है तो mu कितना हुआ इस equation की मदद ले सकते हो ये हो जाएगा minus 3 minus 1 minus 1 जो हो जाएगा 3 minus 1 यानि के 2 ये lambda और mu की values के लिए z coordinate चेक कीजेगा तो अगर हम लोग z coordinate पे जाते हैं तो z coordinate हमारे पहले point का z coordinate lambda की value minus 1 रखने पे मि लेगा minus 1 minus 2 जो की minus 3 है और वहीं second के अंदर mu की value रखेंगे तो ये आ जाएगा 2 into mu यानि के 4 minus of 7 minus 3 क्योंकि हमारे z coordinate same आ रहे हैं इसके बाद लिख दीजेगा कि दोनों line इंटरसेक्ट करती है और point of intersection बड़ा simple है चाहे lambda यहां रखके निकाल लो चाहे mu रखके निकाल लीज plus 1 और ये value रखने पे मिल गया minus 3 और अगर हम mu की value यहां पे रखें तो भी same आएगी mu की value 2 रख दीजेए so this is 2 यहां पे 2 रखा minus 6 plus 7 यानि के 1 और 2 की value यहां रख दी 4 minus 7 यानि के minus 3 दोनों से हमारा point same आ रहे है hence the lines will intersect और ये है point of intersection